दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ मखाने से एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा स्नैक्स। मखाने देखिए, हमने कई सारे फ्लेवर में खाए हैं, मार्केट में भी बहुत सारे फ्लेवर में मिलते हैं और मखाने टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी होते हैं। तो आज मैंने गुड़ वाले मखाने घर पे बना के तैयार किए हैं। ये इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं ना फ्रेंड्स कि अगर आपने एक बार बना लिए ना बार बार बना के खाएँगे आप। गुड़ भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और विंटर्स में तो गुड़ के अपने अलग ही फ़ायदे हैं। वैसे आप इसको किसी भी मौसम में, किसी भी सीज़न में बना के खा सकते हैं। मखाने और गुड़ दोनों में ही ना बहुत ज़्यादा कैल्शियम पाया जाता है, इसलिए बच्चों के लिए, बड़ों के लिए, सभी के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। और इन मखानों को आप एक बार बना के दो तीन महीने के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं। तो आइए इनको बनाना शुरू करते हैं। तो इनको बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमें मखाने भून के तैयार करने हैं। ये मैंने 200 ग्राम मखाने लिए हैं और आधी चम्मच घी में अब मैं इसको भून रही हूँ। लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें मखानों को भूनना है जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाएँ। इस तरह से जब हम धीमी धीमी आंच पे मखानों को भूनते हैं ना तो ये अंदर तक बढ़िया से क्रिस्पी हो जाते हैं और हाई फ्लेम पे क्या होगा ना, ये जल्दी से जल जाएँगे। बहुत जल्दी जलने लग जाते हैं मखाने। इसलिए बिल्कुल पेशेंस के साथ हमें धीरे धीरे अपने मखाने भून के तैयार करने हैं। अभी देखिए मैं बार बार चेक कर रही हूँ। इस तरह से चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। जब ये अच्छे से भुन जाएँगे ना तो झट से इनका चूरा हो जाएगा। मतलब जैसे आप दबाएँगे ना उंगली में, ये फटाफट से फूट जाएँगे। तो मखाने हमारे भुन गए, इनको हम अलग प्लेट में निकाल लेंगे और अब डालेंगे गुड़। तो मैंने ये 200 ग्राम ही गुड़ लिया है और इसमें एक चम्मच पानी डाल दिया है। गुड़ को मैंने देखिए थोड़ा बारीक बारीक सा काट के ले लिया था ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। चाकू की हेल्प से आसानी से ये कट जाता है। और पानी डालने से क्या होगा ना, गुड़ हमारा जलेगा नहीं नहीं तो थोड़ी सी जली जली सी गुड़ में स्मेल आने लग जाती है। तो अगर आप हल्का सा चार पाँच बूंद भी पानी डाल देंगे ना तो आपका गुड़ बिल्कुल नहीं जलेगा और जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। गुड़ को भी कंटिन्यू चलाते हुए ही हमें पकाना है। तो यहाँ पे गुड़ मेल्ट हो गया है। जब ये अच्छे से मेल्ट हो जाए, उसके बाद आप दो तीन मिनट गुड़ को और भून लें। देखिए कितने बढ़िया इसमें झाग आ रहे हैं। इसमें आपको कोई चाशनी वगैरह नहीं बनानी है। गुड़ पिघलने के बाद दो तीन मिनट आपको इसको और भूनना है। यहाँ पे आधी चम्मच मैंने घी गुड़ में भी डाल दी है। इससे बहुत अच्छी साइन आ जाएगी मखाने पे।
तो देखिए कितने अच्छे झाग बन गए हैं गुड़ में। अब यहाँ पे मैं दो पिंच मतलब वन फोर टेबल स्पून मीठा सोडा डाल दूँगी। इससे क्या होगा, गुड़ का कलर एकदम वाइट हो जाएगा। ये देखिए, बिल्कुल डालते के साथ ही गुड़ का कलर चेंज हो जाता है और ये एकदम हल्का हल्का सा हो जाता है। बस एक मिनट पकाएँगे मीठा सोडा डालने के बाद। देखिए कितना चेंज हो गया गुड़ का कलर। ये एकदम फ्लफी हो गया है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे गुड़ बिल्कुल रेडी है। अब जो हमने मखाने भून के रखे थे ना, वो फटाफट से गुड़ के अंदर डालेंगे। और इस पूरे प्रोसेस में मैंने गैस की फ्लेम लो पे रखी है। तो सारे भुने हुए मखाने गुड़ के अंदर डालेंगे और दो चम्मच के जितना इसमें भुना हुआ तिल ऐड कर देंगे। और फटाफट से गुड़ के साथ मखानों को अच्छे से कोट कर लेंगे। तिल मुझे थोड़े से कम लग रहे हैं तो एक चम्मच का जितना तिल मैं यहाँ पे और ऐड कर दूँगी। इसमें आप कोई फ्लेवर जैसे कि काली मिर्च का फ्लेवर या फिर इलायची वगैरह आपको पसंद है तो वो भी कूट के डाल सकते हैं। वैसे इसमें आप कुछ भी नहीं डालेंगे ना, सिर्फ ऐसे एकदम सिंपल तरीके से भी ये मखाने बनाएँगे तो भी खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और सारे गुड़ के साथ देखिए मैंने मखाने को अच्छे से मिक्स कर दिया है। बढ़िया से एक अच्छी सी कोट आ गई है देखिए मखाने पे गुड़ की। अब गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद और इसको फटाफट से एक थाली या प्लेट में निकाल लेंगे। तो सारे मखाने मैंने निकाल लिए। अब हम क्या करेंगे, इसको गरम-गरम में ही मखानों को अलग-अलग कर लेंगे, नहीं तो बहुत जल्दी यहाँ पे ये सेट हो जाएँगे। इस तरह से अलग-अलग कर देंगे सभी मखानों को। ये काम आपको फटाफट ही करना है, चाहे तो आप किसी की हेल्प ले सकते हैं, नहीं तो ये एक ही जगह सेट हो जाएँगे फिर सारे। इनको अलग-अलग करके दूसरी प्लेट में डालते जाएँगे। ये काम आपको थोड़ा सा जल्दी-जल्दी में ही करना है और ये बहुत ज़्यादा गर्म नहीं रहता है, मतलब ये आप कढ़ाई से निकालेंगे ना तुरंत के तुरंत ही ठंडा होना शुरू हो जाता है, तो ईजिली आप इसको अलग-अलग कर सकते हैं। देखिए कितनी आसानी से मैं इसको अलग कर पा रही हूँ।
और इनको खाने के लिए आपको बिल्कुल वेट नहीं करना, तुरंत की तुरंत आप इनको खा सकते हैं। और इतने ज़्यादा टेस्टी बने हैं ना फ्रेंड्स ये, इतने तो झटपट ही ख़त्म हो जाएँगे मतलब मिनटों में बच्चे इनको ख़त्म कर देंगे। इतना बढ़िया, इतना हेल्दी स्नैक्स है ना ये। इसको आप बच्चों को टिफ़िन वगैरह में दे सकते हैं, या ऐसे ही जब भी बच्चों का कुछ खाने का मन करे ना तो कटोरी भरिए और बच्चे को दे दीजिए। गुड़ भी खाएँगे बच्चे, साथ में तिल भी हैं और मखाने भी। और आपने देखा कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी हैं। तो सारे मखाने मैंने अलग-अलग कर लिए। जब ये अच्छे से ठंडे हो जाएं तो आप किसी भी एयरटाइट डब्बे में भर के इनको रख सकते हैं। एक महीने, दो महीने, जितने दिन के लिए चाहें इसको स्टोर कर सकते हैं। मैंने थोड़े ही बनाए हैं, आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की गुड़ वाले मखाने की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो दोस्तों तो प्लीज़ एक लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए दोस्तों इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय।